हेलो स्टूडेंट्स, देखिए आज के इस वीडियो में मैंने C.F से रिलेटेड C.F से रिलेटेड ये कुछ प्रॉब्लम्स ली हैं और इनको मैं अभी आपके सामने सॉल्व करूंगा। और किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन का C.F फाइंड करने के लिए ये थ्री टाइप्स के फॉर्मूले पॉसिबल हैं। और ये जो फॉर्मूले बने हैं वो जो ऑक्सिलरी इक्वेशन हम इसको सॉल्व करने में ऑक्सिलरी इक्वेशन जो निकालते हैं उसके जो रूट्स रहते हैं, रूट्स की नेचर के ऊपर डिपेंड हैं ये सारे फॉर्मूले। रूट्स की जो नेचर है उसके अकॉर्डिंग ये सारे फॉर्मूले बने हैं। अगर रूट्स जो हैं रियल एंड डिस्टिंक्ट हैं तो हम इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे, ये वाला फॉर्मूला, ठीक। और ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स आपका रियल एंड इक्वल हैं तो हम इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। और ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स इमेजिनरी हैं, m is equal alpha plus minus i beta इस फॉर्म में है तो हम इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। बस ये है, ठीक है ना। तो देखो ये मैंने जैसे कुछ क्वेश्चंस लिए हैं तो हम इसको अब सॉल्व करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन, और क्वेश्चंस जो है जैसे कि ये डी की फॉर्म में दे रखा है, second question and third question D की फॉर्म में है, और पहला और ये फोर्थ क्वेश्चन जो है आपका d cube y and d x cube, d y and d x इस फॉर्म में है, तो इसको पहले डी में कन्वर्ट करना है इन दोनों को, और ये डी में ऑलरेडी दे रखे हैं, ठीक है ना। और डी को फिर हम एम में कन्वर्ट करते हैं ऑक्सिलरी इक्वेशन में। ये सिस्टम मैंने बता चुका हूं मैं इसको। तो देखिए जरा इसको, d cube y and d x cube minus eight y is equal zero, ठीक है। अब पहली बात तो यह है हम C.F फाइंड करेंगे, इसका क्या करेंगे। अब देखिए इज इक्वल जीरो है, मीन्स क्यू की वैल्यू हमारा जीरो है, ठीक है। क्यू ये क्या रहता है, क्यू रहता है, क्यू इज इक्वल जीरो है तो केवल C.F फाइंड होगा, पी आई का कोई मतलब नहीं, केवल C.F फाइंड करना है हमें, ठीक है ना। और क्यू इज इक्वल जीरो आपका ये क्यू है, क्यू को ऐसे लिख दीजिए, क्यू इज इक्वल आपका जीरो है, तो ये इक्वेशन कैसी होगी, होमोजीनियस, होमोजीनियस, इक्वेशन होती है। इस फॉर्म, ऐसी इक्वेशन को हम क्या कहते हैं, होमोजीनियस इक्वेशन कहते हैं, और इसमें केवल सी एफ ही फाइंड होता है, पी आई फाइंड नहीं होता, ठीक है। ये स्टार्टिंग से आप ऐसी पहचान समझ लें। अब देखिए ज़रा, इसको मैं कन्वर्ट करूँगा डी के फॉर्म में, तो इसको हम ये लिख सकते हैं d cube y minus eight y is equal zero, ठीक, या d cube minus eight y को कॉमन ले लिया इज इक्वल ज़ीरो। उसके बाद अब आप यहाँ रिप्लेस कर देंगे, replacing d by m and y by one इस इक्वेशन को, तो आपका ऑक्सिलरी इक्वेशन शॉर्ट में लिख दिया मैंने, ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या हो जाएगा, m cube minus eight is equal zero, ऐसा लिख दिया जाएगा। इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ एम क्यूब माइनस टू का क्यूब इज इक्वल ज़ीरो। अब इसके फैक्टर हो गए एम माइनस टू और ये आपका एम स्क्वायर और प्लस का टू एम और प्लस का फोर इज इक्वल ज़ीरो, ऐसा फैक्टर्स हो गए इसके दो टाइप के। तो देखो यहाँ से इस फैक्टर से, ये तो लीनियर फैक्टर हो गया, तो यहाँ से एम की वैल्यू एक तो आपका टू आ गया ये रूट्स, ठीक है भाई। हम ऑक्सिलरी इक्वेशन में कन्वर्ट करते हैं, ऑक्सिलरी इक्वेशन को सॉल्व करके रूट्स निकालते हैं। तो एक तो रूट्स यहाँ से लीनियर यहाँ से आ गया, अब इसके फैक्टर्स अभी और होंगे, इसको फॉर्मूला मेथड से हम सॉल्व करेंगे यहाँ से। तो देखो ये इसकी value m is equal minus b plus minus root b square minus four a c upon में टू ए, इससे आप सॉल्व करें इसको तो यहाँ हो जाएगा आपका ये minus two plus minus root, ठीक है, और ये आपका ए की वैल्यू, ये कोफिशिएंट जो रहता है ना यहाँ पर, ये क्या वन है, तो ये ए की वैल्यू रहता है, ये बी की वैल्यू रहता है और ये सी की वैल्यू रहता है, ये जानते हैं आप इसको। माइनस टू प्लस माइनस और ये बी स्क्वायर ये मीन्स आपका फोर हो जाएगा, minus four into one into four और अपॉन में टू इंटू वन, चेक कर लीजिए, ठीक है। अच्छा अब आगे ये सॉल्व और हो जाएगा माइनस टू प्लस माइनस और root four minus sixteen upon में two, minus two plus minus root में ये आपका माइनस का ट्वेल्व अपॉन में टू। अब रूट के अंदर माइनस आ रहा है, मीन्स इमेजनरी नंबर बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आप जानते हैं इसको, इसको हम ये लिख सकते हैं टू प्लस माइनस रूट आई का स्क्वायर इंटू ट्वेल्व को मैं ब्रेक कर दूंगा तो ये लिख दूंगा आपका two into two into three और अपॉन में ये टू। देखो यहाँ से ये बाहर आया माइनस टू प्लस माइनस और ये आपका टू और आई, ठीक है, ये आगे बाहर और आपका रूट थ्री और अपॉन में ये टू, ऐसा हो गया, ठीक है। और उसको आगे हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू अपॉन में टू, इस टू को अलग अलग बांट दीजिए, प्लस माइनस ये हो जाएगा two root three i upon में ये टू, तो टू से ये टू कैंसिल हो गया, ठीक। और ये आपका निकल के आया minus one plus minus root three i, ठीक है। और ये एक मैचिंग कर रहा है, ये पूरा किससे मैच कर रहा है, इस फॉर्म से, alpha plus minus i beta, ठीक। तो देखिए ये कभी-कभी ऐसा है, ये फॉर्मूले जैसे मैंने समझा, ये, ये लग सकता है किसी क्वेश्चन में, कभी ये लग सकता है, कभी ये लग सकता है, कभी मिक्स भी लग सकते हैं, ये दोनों एक साथ लगे किसी क्वेश्चन में, कभी ये और ये दोनों एक साथ लगे, कभी ये और ये दोनों एक साथ लगे, ऐसा भी हो सकता है। तो देखो अब इसमें क्या क्या है, देखो एक तो ये रियल रूट है, रियल रूट एक अकेला ये निकल के आ रहा है एम इज इक्वल टू, और एक एम की वैल्यू ये निकल के आ रही है। तो यहाँ दो फॉर्मूले एक साथ कंबाइन करके लग रहे हैं इसमें, एक तो पहला रियल रूट के लिए और एक आपका इमेजनरी, इमेजनरी के लिए मतलब थर्ड वाला, फर्स्ट एंड थर्ड, ये दोनों फॉर्मूले एक साथ इसमें लगेंगे, ठीक है। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ से देख लीजिए इसको। हम्म, अब देखिए मैं यहाँ से इसको मिटा देता हूँ और मिटाने के बाद में इसका जो आंसर है तो ये दोनों फॉर्मूले लगेंगे, पहला भी लगेगा और ये थर्ड वाला लगेगा। तो अब इसका now C F, C F means आपका उसका solution, general solution is equal लिखने का तरीका सी वन और एक आपका ये है सी वन और ई टू द पावर ये टू एक्स, एक तो ये लिख दिया जाएगा ये रियल रूट के लिए लिखने का तरीका। देखिए यहाँ पर सी वन ई की power m one m two m three इस टाइप से हैं रूट्स, तो यहाँ पर रूट्स एम की जगह पर ये आपका टू आ गया, ये रख दिया। उसके बाद में अब इसको हम इसके according alpha plus minus i beta, तो इसको हम ऐसे लिखते हैं, तो ये हाँ ये लिख दिया जाएगा। तो सी वन तो ये आ गया कॉन्स्टेंट, उसके बाद में सी टू, ठीक है, नहीं सॉरी अंदर रखा जाएगा वो, और ई की पावर, ये ई की पावर रखा जाता है ना, ई की पावर, और ये अल्फा, अल्फा की जगह पे, ये अल्फा की जगह पे है और ये आपका बीटा की जगह पर है, ठीक है। तो माइनस एक्स और ब्रैकेट और उसके बाद फिर ये कांस्टेंट आएगा यहाँ पर, तो सी वन तो यहाँ ले लिया, तो यहाँ सी टू लिख दिया जाएगा, सी टू और कॉस और बीटा की जगह पर आपका root three, root three x और प्लस सी थ्री और sine root three x. This is final answer, this is final answer, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन करना है ये, देख लीजिए आप इसको। अच्छा आगे, तो इसमें दोनों फॉर्मूले लगे एक साथ, ये भी लगा, ये पोर्शन, ये जो है वो फर्स्ट से लिंक है और ये आपका थर्ड से लिंक है, ठीक है ना। तो एक साथ रूट्स क्या क्या निकालना है उसके अकॉर्डिंग ये एक साथ भी लग सकते हैं और सेपरेट सेपरेट भी लग सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब मान लो मैं एक, अ, ये वाला फॉर्मूला इसको करते हैं, इस क्वेश्चन को। फॉर्मूला क्या है, मतलब ये क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड वाला क्या है, D square plus D plus one का स्क्वायर और डी माइनस टू और वाई इज इक्वल जीरो। ये क्वेश्चन डी में, सिंबल डी में, अ, ऑलरेडी दे रखा है, तो अब क्या करना है, केवल हमको एम में इसको ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, तो डायरेक्ट लिख देता हूं मैं इसका सॉल्यूशन जो है यहाँ से। ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या हो जाएगी इसकी, एम में कन्वर्ट करते हैं, M square plus M plus one का स्क्वायर और M minus two is equal zero. Y हटा देते हैं, वाई की जगह पर वन रख देते हैं, ठीक है। और यहाँ सी एफ फाइंड होगा और ये होमोजेनियस इक्वेशन है। क्यों? क्योंकि जो क्यू है हमारा, क्यू की वैल्यू जीरो है तो केवल सी एफ फाइंड होगा, ठीक है। और क्यू की वैल्यू जीरो है तो ये होमोजेनियस इक्वेशन भी है।
ठीक है। और इसको बार बार ये तो मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ, इसको लिखना नहीं है, ठीक है ना। ये तो एक आपका होमोजीनियस है या नहीं, और अगर जीरो नहीं होता तो ये नॉन होमोजीनियस इक्वेशन होता। तो देखिए जरा, यहाँ से एक फैक्टर m is equal एक तो टू निकल के आ रहा है और एक आपका इसे देखिए आप, तो ये भी पूरा होल स्क्वायर है, तो इसका एक फैक्टर पहले ये एक तरह से क्या होगा, ये m square plus m plus one और m square plus m plus one, ये ऐसे लिखा जा सकता है होल स्क्वायर को। तो आप एक फैक्टर देख लो, उसका एक, एक एक्सप्रेशन ले लो यहाँ से, उसको फैक्टराइज कर दो, तो उसी का सेम इसके रूट्स जो इसके आएंगे वही रूट्स यहाँ आएंगे, ठीक है ना। तो देखिए ज़रा, तो m की वैल्यू यहाँ से, एक तो m की वैल्यू यहाँ आ गई, m is equal क्या हो जाएगा यहाँ से direct minus one plus minus root one minus four into one into one upon में टू इंटू वन, ठीक, डायरेक्ट लिख दिया मैंने, m is equal minus one plus minus root one minus four upon में two is equal minus one plus minus यहाँ रूट माइनस का थ्री अपॉन में टू। देख लीजिए अब ये रूट के अंदर माइनस आ गया, मीन्स इमेजनरी, इमेजनरी वाला फॉर्म लगेगा, ये वाला फॉर्मूला लगेगा, क्योंकि रूट के अंदर माइनस है मीन्स इमेजनरी नंबर होता है। तो माइनस को हटा के मैं आयोटा लिख दूंगा यहाँ पर, तो माइनस वन अपॉन में टू और प्लस माइनस और आई और रूट थ्री अपॉन में ये टू, टू को मैंने सेपरेट कर दिया, ये एम आ गया। एक तो एम यहाँ से निकला ये, और एक इसी तरीके से एक एम की वैल्यू यहाँ से और निकले, निकल के आएगी, तो माइनस वन बाई टू, ठीक है ना। सिमिलरली, सिमिलरली एक एम का पेयर यहाँ से निकलेगा, माइनस वन बाई टू और प्लस माइनस और आई और रूट थ्री अपॉन में टू, एक पेयर यहाँ से निकलेगा, एक पेयर ये निकला और एक आपका ये रहा। तो देखिए यहाँ फिर से पहला फॉर्मूला भी लगेगा और इमेजनरी वाला भी लगेगा। तो सी एफ यहाँ से हम एक साथ कैसे लिखेंगे इसका, तो now C F is equal C one constant हम लिखते हैं उसमें, यहाँ से नीचे से लिख देते हैं इसको, C F is equal C one, ये वाला इसको रखेंगे e to the power two x, ठीक है, एक ही है यहाँ पर, ये रियल, रियल रूट एक है तो एक लिखेंगे, अगर टू होते तो टू लिख देते, थ्री होते तो थ्री, यही पैटर्न लिखने का तरीका है।
उसके बाद अब ये, ये यहाँ पर रिपीट हो रहे हैं। अब ये यहाँ आपका जो है इमेजनरी जो एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म में जो बन रहा है सिस्टम, ये रिपीट हो रहा है, ये, ये और ये दो बार रिपीट हो रहा है, ट्वाइस। तो ट्वाइस है तो इसी को हम जैसे यहाँ रिपीटेशन में हम कांस्टेंट सी वन बिना, बिना एक्स के, फिर C two x plus C three x square, एक ये सिस्टम है रिपीटेशन वाला, जैसे सेकंड उसमें इस वो उसी यही सिस्टम यहाँ अप्लाई हो जाएगा। देखो कैसे इसी को मैं रिपीटेशन में कैसे लिखूंगा, तो e to the power minus one by two और ये एक्स, देखिए ये तो अल्फा हो गया, यहाँ ये, ये दोनों सेम है ना, रिपीट हो रहे हैं, तो ये आपका हो गया, और ब्रैकेट, और यहाँ सी वन ये हो गया तो सी टू और प्लस सी थ्री एक्स, ठीक है, इसको ऐसे लिख लो ये, और कॉस ये बीटा, ये बीटा की वैल्यू हो गई और ये आपका अल्फा की वैल्यू हो गई, ठीक है ना, ये अल्फा हो गया, ये अल्फा हो गया, तो ये आपका रूट थ्री अपॉन में टू और एक्स और प्लस देखो C one C two C three repeat हो रहा है, दो बार रिपीट हो रहा है, तो हमने हाँ, यहाँ दो बार लिख दिए ये कांस्टेंट, थ्री बार रिपीट होते हैं तो C, C two C three x plus C four x square, ऐसा थ्री कंडीशंस में ऐसा कर देते हैं हम। उसके बाद में यहाँ लेकिन दो ही बार है, दो बार है तो ये दो बार लिखे जाएंगे, थ्री है तो थ्री बार लिखे जाएंगे, फोर है तो फोर बार लिखे जाएंगे। जैसे यहाँ, यहाँ देखो, यहाँ पर देखो थ्री ले रखे हैं तो थ्री, जैसे ये पैटर्न है लिखने का वही इसमें अप्लाई होगा। तो ये आपका C four plus C five x, ठीक है, और ये आपका साइन और रूट थ्री अपॉन में टू और ये एक्स और ये ब्रैकेट क्लोज, ये आपका आंसर हो गया, ये आपका आंसर हो गया। ऐसे क्वेश्चन करना है ये, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट देख लीजिए और इसको, चलिए इसके बाद इसके बाद इसको देखिए आप, ये पहला हो गया, दूसरा हो गया, थर्ड क्वेश्चन को देखें जरा फटाफट। Question third, d plus two और डी माइनस वन का पावर थ्री और y is equal zero. तो देखिए यहाँ q की वैल्यू ज़ीरो है तो सी एफ फाइंड होगा ओनली, ठीक है, और q zero है तो ये इक्वेशन होमोजीनियस भी है। क्या लिख दिया जी, ठीक है ना, होमोजीनियस है, ये, ये समझाने के लिए लिख देता हूँ, इसको आपको एग्जाम में लिखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। अब इसका ज़रा डायरेक्ट ए में कन्वर्ट कर दो इसको, ए क्या हो जाएगा इसका, m plus two m minus one का क्यू इज इक्वल ज़ीरो। अब देखिए ज़रा इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, m plus two m minus one m minus one m minus one, ये लीनियर फैक्टर्स हो गए। अब यहाँ से रूट्स क्या हो गए एम के, एम इज इक्वल टू और आपका वन वन और वन, ये डायरेक्ट रूट निकल के आ गए ये लीनियर फैक्टर्स से। अब इसमें कौन कौन सा फार्मूला लगेगा, इमेजनरी तो है नहीं यहाँ पर, तो देखिए यहाँ एक तो ये रूट है अलग और ये तीनों के तीनों जो रूट्स हैं वो आपका सेम है, इक्वल है, ये वन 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 और ये अलग है। तो देखो यहाँ पर ये डिस्टिंक्ट वाला भी लगेगा, पहला और दूसरा एंड सेम रूट्स, ठीक है ना, थर्ड नहीं लगेगा। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, now C F is equal C one e to the power two x. देखिए ये हमने इसको यहाँ लगा दिया। उसके बाद फिर ये तीनों रूट रिपीट हो रहा है, तो रिपीट लिखने का तरीका ये वाला, जैसे m one m one m one, तो इसको लिखने का तरीका सी वन पहला, फिर सी टू एक्स, पहले के साथ एक्स नहीं लगाना, दूसरे के साथ एक्स लगाना, तीसरे के साथ एक्स स्क्वायर और चौथे के साथ एक्स क्यूब, ये सिस्टम करना है। और ब्रैकेट क्लोज करके एक बार एक्सपोनेंशियल फंक्शन रखना है रूट के साथ। तो देखिए जरा ये हो गया ना यहाँ तक, सी वन यहाँ हो गया ना, तो अब c two plus without x और सी थ्री और ये एक्स, ठीक है, सी वन यहाँ हो गया था ना, तो फिर यहाँ सी टू हो गया, फिर सी थ्री एक्स और plus c four x square और ई की पावर, ये आपका एक तरह से एम वन हो गया, एम वन ये है, एम वन तीनों एम वन एम वन, तो आपका एम वन गया पर तो आपका ये वन इंटू एक्स ये हो गया। तो दिस इज फाइनल आंसर।
This is final answer. ऐसे क्वेश्चन करना है, ठीक, देख लीजिए। नेक्स्ट, हम्म, अब देखिए नेक्स्ट वाला आगे, इस क्वेश्चन को भी देख लीजिए आप। क्वेश्चन फोर्थ, फोर्थ का solution d square y and d x square minus five d y and d x plus six y is equal zero. अब इसको सिंबल डी में कन्वर्ट कर लो पहले, ये डी में नहीं दे रखा है तो डी में कन्वर्ट करिए इसको, तो क्या लिख दूंगा मैं इसको, d square y minus five d y plus six y is equal zero. Y common आ जाएगा, d square minus five d plus six y common आ गया, ठीक है। होमोजीनियस इक्वेशन है और केवल सी एफ फाइंड होगा, पी आई तो आगे आएगा जब यहाँ क्यू जीरो नहीं होगा। तो अब हम सी एफ तो निकालते ही हैं, उसका फिर पी आई भी फाइंड होता है, वो हम नेक्स्ट वीडियोस में लेंगे। अब इसका ऑक्सिलरी इक्वेशन, ऑक्सिलरी इक्वेशन इसकी क्या हो जाएगी, एम स्क्वायर माइनस, अरे m square minus five m plus six is equal zero, y की जगह पर वन रिप्लेस कर दो उसको। अब इसके फैक्टर कर लो, तो देखो एम स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा factor, minus two m minus three m और प्लस का सिक्स इज इक्वल जीरो। इन दोनों को ऐड करने पर माइनस फाइव आ रहा है, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करने पर इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन के इक्वल आ रहा है, चेक कर लें। अब इसमें से एम कॉमन, तो एम माइनस टू, यहाँ से थ्री कॉमन, तो एम माइनस का टू इज इक्वल जीरो। अब m minus two m minus two common आ गया, तो एम माइनस का थ्री इज इक्वल जीरो। ये दो लीनियर फैक्टर हो गए, तो यहाँ से रूट्स क्या आ गए, m is equal to and three.
मीन्स कौन सा फार्मूला लग रहा है इसमें से? पहले वाला, पहला फार्मूला लग रहा है। क्यों? क्योंकि रूट्स कैसे हैं? रियल हैं एंड डिस्टिंक्ट हैं। देखो रियल भी हैं और दोनों अलग अलग हैं, टू और थ्री, जैसे m one, m two, m three. तो इस फार्मूले को लगाएंगे तो यहाँ हम सी वन, फिर एक्सपोनेंशियल सी टू, फिर एक्सपोनेंशियल फंक्शन, फिर सी थ्री, ऐसे करते चले जाते हैं। तो यहाँ सी एफ क्या हो जाएगा इसका? Now C F is equal C one e to the power two x plus C two e to the power three x. This is final answer. तो इस टाइप से ये क्वेश्चंस करने हैं, देख लीजिए इसको। तो आज के लिए बस इस वीडियो में इतना ही। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए। Thank you.